हाय एवरीवन, कैसे आप सब लोग? बढ़िया एकदम, चलो great. I welcome all of you to the Edu Mantra, जहां पे हमने स्टार्ट किया हुआ है 12th का Physics. सो, इसका ऑलरेडी एक लेक्चर गया है जहां पे हमने बात की है चार्ज के बारे में, उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में, quantization, conservation, addition, okay, additive property के बारे में बात कर रहा हूँ। सो, आज इसका सेकंड लेक्चर है जहां पे हम बात करेंगे Coulombs Law के बारे में और देखते हैं कहां तक पहुंचेंगे। So without any further wastage of time, let's get started. See, Coulombs Law, इसको हम बोलते हैं inverse square law as well, inverse square law. तो देखो, हमने देखा था पिछले लेक्चर में कि अगर हम एक चार्ज को रखेंगे दूसरे चार्ज से कुछ डिस्टेंस पे, वो चार्जेस क्या करते हैं, वो इधर अट्रैक्ट करते हैं और रिपेल करते हैं। डिपेंड करता है कि इसमें कौन सा चार्ज है, यहाँ पे कौन सा चार्ज है और यहाँ पे कौन सा चार्ज है। अगर वो सेम टाइप के चार्जेस से, ये भी पॉजिटिव था, ये भी पॉजिटिव था, तो ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे। अगर इसमें था एक पॉजिटिव, दूसरा था नेगेटिव, तो वो क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। ओके, बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि कितना फोर्स, कितने फोर्स से, अगर इस हाथ में मैं एक चार्ज रखूं, इस हाथ में दूसरा चार्ज रखूं, हमें पता है कि ये इस पे फोर्स अप्लाई करेगा, ये वाला इस पे फोर्स अप्लाई करेगा, लेकिन कितना फोर्स अप्लाई करेगा वो इंपॉर्टेंट था, वो इंपॉर्टेंट था। और उसके लिए क्या किया, उसके लिए फॉर्मूला और उसके लिए जो एक्सपेरिमेंट किया वो किया कूलम्ब ने। ओके, एंड हम उसी को पढ़ने जा रहे हैं। देखो उसने क्या बोला कि अगर मैं यहां पे एक बॉडी रखूं जिसके पास चार्ज है Q1, and यहां पे दूसरी बॉडी रखूं जिसके पास है चार्ज Q2, okay, and ये सेपरेट है एक दूसरे से आर सेपरेशन पे। इसने बोला कि ये एक दूसरे पे जो फोर्स अप्लाई करेंगे, that force would be, that force अच्छे से दे, that force would be proportional to, that force would be proportional to, proportional to magnitude of product of charges, product of charges. मतलब जितना इनके पास मैग्नीट्यूड होगा चार्ज, जब उनका मल्टीपल करेंगे उसके मैग्नीट्यूड पे। एग्जाम्पल, अगर सपोज इसके पास है 5 कूलम का चार्ज, इसके पास है 10 कूलम का चार्ज, ओके, इनके प्रोडक्ट पे वो डिपेंड करेगा। किसके? इनके प्रोडक्ट पे। मतलब कि that force would be proportional to 10 into 5, कितना हो गया, that is force is proportional to 50। Okay, अब क्या करेंगे, अगर सपोज इसके पास है नेगेटिव चार्ज, सपोज इसके पास है माइनस टेन कूलम का चार्ज एंड उसके पास है ट्वेंटी कूलम का चार्ज, तब फोर्स प्रोपोर्शनल टू होगा ten into twenty. Okay, minus sign को हम नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? बिकॉज माइनस साइन हमें क्या चीज दिखाता है, वो बस हमें ये दिखाता है कि ये फोर्स अट्रैक्टिव होगा। हमें मतलब है कितना फोर्स, हमें इससे मतलब नहीं है कि चाहे वो अट-, क्या वो अट्रैक्टिव है क्या वो रिपल्सिव है, हमें मतलब इस चीज से है कितना फोर्स। ओके, उसने बोला जो कितना फोर्स है, कितना फोर्स है वो प्रोपोर्शनल टू है magnitude of Q one multiple Q two. Okay, अगर माइनस टेन एंड ये ट्वेंटी कूलम होगा, मु-, हमें लिखना है ten coulomb into twenty coulomb. You understand? Okay, देखो ये ऑब्वियस भी है, ये ऑब्वियस भी है। अगर, अगर मैं इंक्रीज करूं, क्या करूं, इंक्रीज करूं, देखो ये चीज क्या बता देता है कि अगर ये चीज इंक्रीज हुई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब है अगर ये चीज इंक्रीज हुई ये ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, ये ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा, उसी को हम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोलते हैं। ऑब्वियसली अगर मैं यहां पे रखूं इस हाथ में अभी पहले दस कूलम, इस हाथ में दस कूलम, ये कुछ फोर्स अप्लाई करेंगे एक दूसरे पे, लेकिन अब मैंने क्या किया काम, अब मैंने इसमें पचास कूलम एंड इसमें दो सौ कूलम, आपको क्या लगता है क्या अब ये एक दूसरे पे फोर्स ज्यादा अप्लाई करेंगे कि कम फोर्स अप्लाई करेंगे? ऑब्वियसली ये ज्यादा फोर्स अप्लाई करेंगे। So that is the meaning of directly proportional. अगर ये इंक्रीज हो गया क्यू वन तब भी फोर्स इंक्रीज हो जाएगा, अगर क्यू टू इंक्रीज हुआ तब भी फोर्स इंक्रीज होगा, अगर मल्टीप्लिकेशन इंक्रीज हो जाएगा ऑब्वियसली तो फोर्स इंक्रीज हो जाएगा, एंड ये ऑब्वियस भी है। ओके, एंड इंपॉर्टेंट चीज इसने बोला कि अगर हम इन दो चार्जेस को एक दूसरे से दूर ले जाएंगे, सपोज अब मेरे पास इसमें दस कूलम का है, इसमें दस कूलम का चार्ज है, पहले एक फीट पे थी, अब मैंने इसको इनको दस फीट पे ले लिया, आपको क्या लगता है फोर्स इंक्रीज हो जाएगा कि डिक्रीज फोर्स हो जाएगा? डिक्रीज फोर्स हो जाएगा, दूरियों से फोर्स डिक्रीज हो जाता है। सो ही सेड कि force is inversely proportional to R square. जितना ज्यादा रेडियस हो जाएगा, मतलब कि जितना ज्यादा इनके दरमियान का सेपरेशन, ये है सेपरेशन, आर यहां पे मीन सेपरेशन, जितना ज्यादा सेपरेशन उतना कम फोर्स, उसी को बोलते हैं हम इनवर्सली रिलेटेड। क्या है ये वाला डायरेक्टली रिलेटेड है, जितना ज्यादा मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज है दो के पास उतना ज्यादा फोर्स, जितना ज्यादा वो दूर एक दूसरे से उतना कम फोर्स।
You understand? अब इंपॉर्टेंट चीज है यहां पे इस चीज को थोड़ा समझना कि ये आर स्क्वायर का मतलब क्या है। देखो ये भी हो सकता था कि अगर मैं उनको दूर करूं तो फोर्स डिक्रीज हो जाएगा, लेकिन वो this would have been also true, force is inversely proportional to one over R, ये इंक्रीज हो जाएगा, ये डिक्रीज हो जाएगा, लेकिन यहां पे आर स्क्वायर है, क्या है? आर स्क्वायर। देखो इसका क्या मतलब हुआ, इसका हमने ये एक पहले आपको याद रखना होगा कि ये Coulombs Law है ना, ये एक्सपेरिमेंटल लॉ है। क्या है ये? एक्सपेरिमेंटल लॉ, एंड इसका कोई प्रूफ नहीं होता है, इनका कोई नो प्रूफ, लॉज का प्रूफ नहीं होता, ये हम only and only experimentally verify कर सकते हैं। सो हमने एक्सपेरिमेंटली देखा, अगर ये चार्ज है, अच्छे से देख लेना, एंड यहां पे कोई दूसरा चार्ज है Q1 and Q2, सपोज पहले ये सेपरेट थे एक दूसरे से 2 मीटर्स की दूरी पे, ओके, सपोज, सपोज इनके दरमियान था फोर्स 100 न्यूटन का, ध्यान रख लेना, इनके द-, ये उस पे 100 न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहा था, ये वापस इस पे फोर्स 100 न्यूटन का अप्लाई कर रहा था। अगर ये सेम होते तो रिपल्सिव होता 100 न्यूटन का, अगर अपोजिट होते तो अट्रैक्टिव होता 100 न्यूटन का। ओके, अब हमने क्या किया काम, अब मैंने इस चार्ज को लिया इस जगह एंड इस चार्ज को लिया इस जगह, मतलब कि मैंने इनकी डिस्टेंस की डबल क्या की, 4 मीटर्स। हमें पता है फोर्स डिक्रीज हो जाएगा, वी वर एक्सपेक्टिंग, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि चार्ज हमने डबल की डिस्टेंस तो जो फोर्स होगा वो हाफ होगा, क्या होगा, मतलब 15 न्यूटन तक पहुंचेगा, वो हाफ होगा। डबल करने पे वी वर एक्सपेक्टिंग कि फोर्स हाफ होगा, लेकिन एक्सपेरिमेंटली देखा गया, एक्सपेरिमेंटली देखा गया फोर्स 4 गुना डिक्रीज हुआ। फोर्स जो आया इस वाले केस में वो 25 न्यूटन का आया, ना कि फिफ्टी, 50 न्यूटन का। देखो उसी तरीके से अगर मैं यहां पे आर को डबल करूं, अगर मैं आर को डबल करूं, टू आर पे रखूं, तो देखो फोर्स क्या हो जाएगा, force would be four, one over four, so force 4 गुना डिक्रीज हुआ। अगर मैं अब, अगर मैं अब 4 गुना इनको दूर करूं चार्जेस को, फोर्स कितने गुना डिक्रीज हो जाएगा, 16 गुना डिक्रीज हो जाएगा। अगर मैं उनको 8 गुना दूर करूं, 64 टाइम्स डिक्रीज हो जाएगा। उसी को बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर। ये स्क्वायर पे डिपेंडेंस है। ओके, दैट इज वाई इसका एक और नाम है, उसको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। पता नहीं वहां पे दिखाई दे रहा है, इनवर्स स्क्वायर लॉ।
क्या आपको बात समझ आ रही है? इनवर्स स्केला किसे बोलते हैं? ओके, मतलब कि जब इनको डिस्टेंस इंक्रीज करते हैं, इनके दरमियान की डिस्टेंस, फोर्स बहुत ज्यादा डिक्रीज हो जाता है। अगर डबल करेंगे तो चार गुना, अगर चार गुना करेंगे तो सोलह गुना, अगर आठ गुना करें तो सिक्सटी फोर गुना डिक्रीज हो जाता है। ओके, अगर हम इन दो को कॉम्बाइन करेंगे, अब मैं इसको हटा देता हूं, अगर मैं इन दो चीजों को कॉम्बाइन करूं तो force would be proportional to magnitude of the product of the charges divided by r square. Okay, हमें पता है जब प्रोपोर्शनलिटी होती है तो हम उसको इक्वालिटी में कन्वर्ट करते हैं by putting a constant. Okay, मैं अभी सिखाऊंगा कि हम कांस्टेंट को क्यों वहां पे रख देते हैं जब प्रोपोर्शनलिटी को इक्वालिटी में कन्वर्ट करते हैं। See, so force would be equals constant times magnitude of product of the charges divided by r square. ये चीज इंपॉर्टेंट है। अब ये जो कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट, ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की तरह नहीं है कि इसका वैल्यू फिक्स्ड है, नहीं, ये कांस्टेंट डिपेंड करता है मीडियम पे। क्या करता है? Depends on medium. Medium in the sense, अगर मैं चार्जेस को रखूं स्पेस में, एयर में, उस टाइम के का वैल्यू कुछ होगा। अगर मैं उन्हीं दो चार्जेस को रखूं वाटर में, तो उस टाइम मीडियम बना वाटर, सो उस के का वैल्यू अलग होगा। अगर मैं रखूं ग्लाइसरीन में, अगर मैं रखूं केरोसिन में, अगर मैं रखूं गिलास में, अगर मैं किसी मीडियम में रखूं चार्जेस को, के का वैल्यू हमेशा अलग आता है, अलग अलग। ओके, ये नहीं है कि के का वैल्यू जैसे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, 11th का ग्रेविटेशन तो पढ़ा होगा, चलो अगर डिटेल में नहीं पढ़ा हो तो एटलीस्ट जी पता होगा, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट यूनिवर्सल, वो क्या है? वो तो एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है, उसका वैल्यू फिक्स्ड है six point six seven into ten to the power minus eleven. चाहे मैं पानी में रखूं मासेस को, चाहे मैं, चाहे मैं, अ, केरोसिन में रखूं, चाहे मैं, अ, ग्लाइसरीन में रखूं, इट डजंट मैटर, जी का वैल्यू फिक्स्ड है। लेकिन इस वाले केस में ऐसा कुछ नहीं है, के का वैल्यू डिपेंड करता है मीडियम पे भाई साहब, एंड इसका वैल्यू, इस के का वैल्यू स्पेस में, जब हम चार्जेस को रखते हैं स्पेस में, मतलब जहां पे एयर ना हो, कुछ भी ना हो, और इसको एयर भी लिखते हैं कभी-कभी, ठीक है, स्पेस को लिखते हैं, कभी-कभी कुछ बुक्स में वैक्यूम लिखा होता है, कुछ बुक्स में लिखा होता है एयर लिखा होता है, तब इसका वैल्यू होता है, इस के का वैल्यू होता है nine into ten to the power nine. Okay, अगर यूनिट देखेंगे फोर्स का न्यूटन, ओके, ये आर स्क्वायर, आर मतलब डिस्टेंस, मीटर स्क्वायर इधर चला जाएगा, okay, coulomb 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 square नीचे आएगा। सो ये इसका वैल्यू है किसमें, के का वैल्यू एयर में, वैक्यूम में, स्पेस में। क्या के का वैल्यू ये है वाटर में? नहीं, ऐसा नहीं। के का वैल्यू अलग है किसमें? वाटर में। थोड़ी सी फीलिंग के लिए मैं यहां पे बता दूं कि जो के का वैल्यू वाटर में होता है वो होता है 1.1 into ten to the power eight newton, newton metre square पर कूलम स्क्वायर। ओके, केरोसिन में कुछ अलग होगा, ग्लास में कुछ अलग होगा, सैफायर में कुछ अलग होगा, ओके, कोई भी लिक्विड होगा उसमें अलग अलग होगा। क्या यहां तक बात सही है? ओके, तो फिर मैं इसको हटा देता हूं क्योंकि last time I was feeling कि मैं कुछ छोटा ही लिख रहा था, दैट्स वाई मैं अब थोड़ा बड़ा लिखने की कोशिश कर रहा हूं। सो सी, मैंने आपको बोला कि जो ये कांस्टेंट हम रखते हैं, किसमें रखते हैं, जब प्रोपोर्शनैलिटी को इक्वालिटी में कन्वर्ट करते हैं तो वो क्यों रखते हैं, उसको समझने के लिए यहां पे आप ध्यान रखो। अगर एक साइड में रखूं रुपीज एंड एक साइड में रखूं बनाना, बनाना, ठीक है। अगर आपने एक बनाना यूटिलाइज किया, क्या किया, यूटिलाइज किया एक बनाना, आपके जेब से सपोज फाइव रुपीज जाते हैं, ओके। अगर आपने यूटिलाइज किए दो बनाना, आपके जेब से कितने पैसे जाएंगे? दस, एग्जैक्टली। अगर तीन तो पंद्रह। That means rupees is directly proportional to banana. मतलब जितना ज्यादा आप बनाना खाओगे उतना ज्यादा आपके जेब से पैसा जाएगा। उसी तरीके से जितना ज्यादा कूलम का चार्ज होगा, ओके, उतना ज्यादा फोर्स उनके दरमियान होगा, वही हो गया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्या आपको बात समझ आई? ओके, जरा देखो आप, अगर मैं इस रुपीस को डिवाइड करूं बनाना से, आप देख लेना फाइव डिवाइड वन, वो कितना आया? वो आया five. Okay, ten divide two, ten divide two, वो कितना आया? वो भी फाइव आया। फिफ्टीन डिवाइड थ्री, वो भी फाइव आया। आप समझो इस रेशियो, ये divide by this, this divide by this, this divide by this, हमेशा एक कांस्टेंट वैल्यू आता है इसका। ओके, सो वही दैट इज वाई हम उसी कांस्टेंट को यहां पे रख देते हैं, उसी कांस्टेंट। अगर आपने सपोज, अगर आपका फोर्स प्रोपोर्शनल टू है suppose rate of change of momentum, किसमें? Rate of change of momentum, rate of change of momentum, that is force is directly proportional to dp by dt. Okay, अब ये प्रोपोर्शनलिटी को हटाने के लिए मुझे इक्वेशन, इक्वे, इक्वालिटी डालनी पड़ेगी। Okay, force equals some constant, some constant times dp by dt. Okay, so ये वही कांस्टेंट है because F divided by dp by dt हमेशा कांस्टेंट आता है, because rupees divided by bananas हमेशा कांस्टेंट आते हैं, बिकॉज डायरेक्टली रिलेशन था, दैट इज वाई हमने यहां पे एक कांस्टेंट रख दिया। ओके, मैं चेक करता हूं कि ये वाला साइड आ रहा है वहां पे कि नहीं आ रहा है।
हाँ ओके सही है। ओके, अब हम थोड़ा कुछ पॉइंट्स जानेंगे इसके बारे में, Coulombs La के बारे में। तो अगर आपको डिटेल्स में लिखना है Coulombs La तो आपको लिखना है कि ये एक क्वांटिटेटिव स्टेटमेंट है इलेक्ट्रिक फोर्स का, quantitative statement, quantitative statement of electric force. इसको इलेक्ट्रिक फोर्स भी बोलते हैं और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी बोलते हैं, electrostatic force between the charges, between the, between the charges. And what it says? It says that force, electrostatic force is directly proportional to, ठीक है, directly proportional to, directly proportional to Q1 Q2, okay, and that force is inversely proportional to, inverse relation, inversely proportional to distance square, okay, उनके दरमियान का डिस्टेंस कितना है उसका स्क्वायर। ओके, एक और चीज यहां पे याद रखनी पड़ेगी, जो ये फोर्स है, जो ये चार्ज उस पे फोर्स अप्लाई कर रहा है, सपोज दोनों को पॉजिटिव मानते हैं, ओके, Q1 and Q2, ये जो फोर्स उस पे अप्लाई करेगा वो एक्ट करेगा along the line joining the two forces, joining the two charges, okay sorry. जैसे अगर ये फोर्स, ये चार्ज उस पे फोर्स अप्लाई करेगा, ये इसको ऐसे भी रिपल कर सकता है, इस डायरेक्शन में भी रिपल कर सकता है, इस डायरेक्शन में भी रिपल कर सकता है, इस डायरेक्शन, ये भी रिपल्जन ही है, ठीक है, लेकिन ये इसको रिपेल करेगा along the line joining the two charges. ये जो लाइन है ज्वाइन कर रही है दो चार्जेस को, उसी लाइन के अलोंग इसको ये रिपेल करेगा। ओके, सो अगर अट्रैक्शन होगा तो ये इसको इस, इस लाइन के अलोंग अट्रैक्ट करेगा। सो जो फोर्स, कूलम्बिक फोर्स है, वो that force acts along the line, along the line joining two charges. Okay, that was important point. Okay, कुछ चीजें और है, ये जो फोर्स है ये मीडियम पे डिपेंड करता है, फोर्स डिपेंड्स ऑन मीडियम। ऐसा नहीं है कि अगर मैं दो चार्जेस को स्पेस में रखूं, सपोज वो 10 न्यूटन का फोर्स एक दूसरे पे अप्लाई कर रहे हैं, अगर मैं उनको वाटर में ले जाऊं वो सेम 10 न्यूटन का फोर्स नहीं अप्लाई करेंगे, वो चेंज हो जाएगा, ठीक है, बिकॉज ये फोर्स डिपेंड कर रहा है मीडियम पे, बिकॉज जो कांस्टेंट है इस फोर्स में, जो कांस्टेंट यहां पे लगा हुआ है वो मीडियम टू मीडियम चेंज करता है, दैट इज वाई फोर्स भी चेंज हो जाएगा। ये चेंज होगा, ये चेंज होगा। ऑब्वियसली जब हम एयर से चार्जेस को वाटर में ले जाएंगे, ये चेंज नहीं होगा, Q1 Q2 भी नहीं होगा अगर उनको same, obviously keeping in consideration कि उनके दरमियान का डिस्टेंस सेम है। ओके, सो जो के एक्चुअली क्या होता है चेंज, वो होता है K change medium to medium, that is why F changes. Okay, that is why F changes. Okay, एक और बात, जो ये फोर्स है वो कंजर्वेटिव होता है। क्या होता है? फोर्स इज कंजर्व। जो ये, ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है और इलेक्ट्रिक फोर्स है, ये कंजर्वेटिव फोर्स है। ग्रेविटेशन भी कंजर्वेटिव है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, जो हम इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात कर रहा हूं, ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ये ग्रेविटेशन से बहुत स्ट्रांग है, स्ट्रॉन्गर देन ग्रेविटेशन। ओके, देखो इस वाले पॉइंट पे मैं बहुत ज्यादा डिस्कस करूंगा नेक्स्ट लेक्चर में, इस वाले पॉइंट में भी मैं बहुत डिस्कस करूंगा नेक्स्ट लेक्चर में, इस वाले पॉइंट को मैं आज ही डिस्कस करूंगा। ओके, एक और चीज आप याद रख लेना, ऊपर रख देता हूं, ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, कूलम्बिक फोर्स, ये एक्शन रिएक्शन बना, पेयर बना देते हैं, action and reaction pair. Okay, they form action and reaction pair, they form action and reaction pair. मतलब जो ये उस पे फोर्स अप्लाई कर रही है वो एक्शन है, एंड वो उसके बदले इस पे फोर्स अप्लाई कर रहा है वो रिएक्शन है। ये भी मैं नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगा अच्छे से। एक्शन एंड रिएक्शन पेयर बनाने के लिए आपको कुछ कंडीशन सेटिस्फाई करनी होती है, जब वो कंडीशन सेटिस्फाई होती है तब हम बोलेंगे कि ये एक्शन रिएक्शन पेयर है। ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई भी दो फोर्सेस एक्शन रिएक्शन पेयर बनाएंगे। ओके, ओके, हम इसकी थोड़ी बेसिक एग्जांपल लेते हैं, बेसिक सी एग्जांपल, ताकि ये थोड़ा ये फॉर्मूला पे हम जो ये फॉर्मूला है ताकि इस पे थोड़ा होल्ड आ जाए। Okay, let's see, let's see the problem. A proton and electron are placed, are placed at separation of 1.6 centimeter in space. Okay, कहां रखा गया? देखो ये मेंशन करना जरूरी है कि उनको कहां रखा गया। अगर उनको वाटर में रखेंगे तो फोर्स डिफरेंट आएगा, इसीलिए ये जरूरी मेंशन होना चाहिए कि उनको कहां रखा जा रहा है। आई होप, क्यों? बिकॉज के चेंज हो जाएगा, फोर्स चेंज हो जाएगा। ओके, सो हमें क्या निकालना है? Find the, find the magnitude of electrostatic force, electrostatic force between them. Is that clear? Problem ये है कि सपोज ये एक प्रोटॉन है, इसके पास चार्ज कितना होता है 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb, ये प्लस होता है। यहां पे इलेक्ट्रॉन रखा गया है, उसका चार्ज कितना होगा minus one point six into ten to the power minus nineteen. इनको कितनी सेपरेशन पे रखा गया है 1.6 सेंटीमीटर पे। ओके, देखो सोल्यूशन, ये बेसिक सी प्रॉब्लम है। हमें पता है कूलम्बिक फोर्स और electrostatic force is equal to constant times magnitude of product of charges divided by कितनी सेपरेशन का स्क्वायर। ओके, देखो इस के का वैल्यू क्या है nine into ten to the power nine, हमें पता है बिकॉज बोला गया है स्पेस में रखा गया, एयर में रखा गया। ओके, अब यहां पे इसलिए मैंने एक नेगेटिव लिया एक पॉजिटिव लिया बिकॉज ताकि आपका कंफ्यूजन चला जाएगा। सो क्यू वन के बदले क्या रखूं, magnitude of this charge 1.6 into ten to the power minus nineteen into magnitude of this charge. इसका मैग्नीट्यूड कितना है, इसका मैग्नीट्यूड नेगेटिव साइन नहीं लेना होता है मैग्नीट्यूड में, सो इसका मैग्नीट्यूड भी सेम ही है। ओके, डिवाइडेड बाय इनके दरमियान का डिस्टेंस 1.6 सेंटीमीटर का स्क्वायर। ओके, उसको मैं कन्वर्ट करता हूं मीटर्स में, that would be 1.6 into ten to power minus two whole square. Okay, because 1.6 centimetre would be equal to 1.6 divided by 100 meters. Okay, that would be equal to 1.6 into 10 to the power minus 2 meters. Okay, जो यहां पे वैल्यू आएगा वो आएगा 9 into 10 to the power minus 25 newton. Okay, this would be the magnitude of the force. क्या ये फोर्स अट्रैक्टिव होगा कि रिपल्सिव होगा? ये फोर्स अट्रैक्टिव होगा, ऑब्वियसली एक पॉजिटिव चार्ज है दूसरा नेगेटिव चार्ज है। सो कभी-कभी आंसर में यहां पे माइनस साइन लिखा हुआ होता है, उससे क्या डिपिक्ट होता है, उसे डिपिक्ट होता है कि ये अट्रैक्टिव फोर्स है, बट जरूरी नहीं है। So this would be the magnitude of the force. Okay, अगर ये प्रॉब्लम क्लियर है तो हम नेक्स्ट प्रॉब्लम लेंगे फिर। ओके, लेट्स सी। क्वेश्चन है what is the, what is the smallest electric force between the two charges. हमें स्मॉलेस्ट फोर्स निकालना है। इस चीज को जब तक मैं क्वेश्चन लिखूं तब तक इस चीज पे ध्यान दो। What is the smallest electric force, electric force between the two charges kept, At a distance of, at a distance of 1 metre in air और इन स्पेस और इन वैक्यूम, ठीक है। आई होप कि अब नाउ दिस इज क्लियर। हमें क्या निकालना है, हमें स्मॉलेस्ट इलेक्ट्रिक फोर्स निकालना है दो चार्जेस के दरमियान। वो कौन से दो चार्जेस है जिनको मैं रखूं एक मीटर की सेपरेशन पे, सो दैट उनके दरमियान का फोर्स सबसे लीस्ट होगा। थोड़ा ध्यान दो, लास्ट, लास्ट लेक्चर में इसके बारे में बताया। मैं वो दो चार्जेस कौन से लूं, कौन से चार्ज, कौन से चार्ज, मुझे लगता है हमें वो दो चार्जेस लेने होंगे जो सबसे लीस्ट चार्जेस है दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं, इलेक्ट्रॉन का चार्ज। ग्रेट। सो हम क्या करेंगे, हम इस पे एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज लेंगे इस पॉइंट पे, एंड दूसरे पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन का चार्ज लेंगे, बिकॉज उन्हीं के पास है सबसे लीस्ट चार्ज। उनके पास कितना चार्ज है, one point six seven into ten to the power minus nineteen coulomb, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, negative negative, ठीक है। इनको क्या, इनको रखने पे एक मीटर की दूरी पे रखने पे जो इनके दरमियान का फोर्स होगा वो सबसे लीस्ट होगा। इन एयर की बात कर रहा हूं, बिकॉज ये ही वो, यही वो चार्ज है जो सबसे लीस्ट एग्जिस्ट करता है वर्ल्ड में। ओके, इससे कम चार्ज भी एग्जिस्ट करते हैं, मैंने वो बोला, बट वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ठीक है। सॉल्यूशन, हमें पता है force would be K times charge Q one Q two divide by R square. Okay, हमें क्या चाहिए, हमें इनका प्रोडक्ट का लीस्ट चाहिए, सो दैट अगर हम हमारे वो चार्जेस लेने पे ये प्रोडक्ट लीस्ट आना चाहिए, सो दैट ये भी लीस्ट होना चाहिए, ये भी लीस्ट होना चाहिए, so that Q one and Q two should be minimum, should be minimum. वो कौन सा मिनिमम है, वो कौन से चार्जेस है, वो इलेक्ट्रॉन चार्ज है और वो इलेक्ट्रॉन चार्ज है। So that force would be K nine into ten to the power nine into one point six, हमें मैग्नीट्यूड लेना है, ठीक है, one point six into ten to the power minus nineteen into one point six into ten to the power minus nineteen divided by कितनी सेपरेशन पे रखना है, वन मीटर। ओके, सो आप यहां से निकाल सकते हो nine into one point six into one point six into ten to the power nine into ten to the power minus nineteen into ten to the power minus nineteen, one square would be one. Okay, so मैं यहाँ पे लिख देता हूँ nine into one point six into one point six into ten to the power minus thirty eight plus nine. Okay, so this would be twenty three point zero four into ten to the power, ये कितना आएगा, minus twenty nine. Okay, so this would be two point three zero four into ten to the power minus twenty eight newton. This would be the force. Okay, ये है वो फोर्स जो एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन पे अप्लाई करेगा, ऑब्वियसली ये रिपल्सिव फोर्स होगा, ठीक है, जब हम उनको एक मीटर की सेपरेशन पे रखेंगे। Is that clear? Okay, अब हम बात करेंगे vector form of Coulombs law की। Coulombs law in vector form, हमें पता है जो फोर्स है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। क्या है? Vector quantity. Vector quantity का मतलब है उसके पास दो चीजें हैं, एक उसके पास है मैग्नीट्यूड एंड उसके पास है डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड तो हमें पता चला F equals K times Q one Q two divided by R square. ये चीज हमें बस मैग्नीट्यूड देती है, इससे हमें डायरेक्शन का पता नहीं चलता है। To find the direction of the force we need to write Coulombs law. किसमें लिखना पड़ेगा? फिर vector form में लिखना पड़ेगा। ओके, सपोज यहां पे Q1 पॉजिटिव चार्ज है एंड यहां पे Q2 पॉजिटिव चार्ज है। ओके, देखो Physics में इस पॉइंट से इस पॉइंट वाली डायरेक्शन, ये वाली डायरेक्शन अलग है। सपोज अगर ये एक्स एक्सिस होती तो इसको हम आई कैप लिखते हैं एंड यहां से ये वाली डायरेक्शन अलग है, इसको हम लिखते हैं minus I cap. Is that clear? मतलब कि ये वाली डायरेक्शन अलग है, ये वाली डायरेक्शन अलग है। देखो ये प्लस Q1 का चार्ज इस पे फोर्स अप्लाई करेगा इस डायरेक्शन में, बिकॉज दोनों पॉजिटिव चार्ज है तो repulsive force. So this force would be force on 2 due to 1। ये लिखना यहां पे ऑन, ये लिखना ड्यू टू। इस डायरेक्शन में Q1 को थोड़ा ऊपर लिखता हूं, Q1 प्लस। ओके, ये है वो force, this is force on 1 due to 2, on this is due to. Okay, देखो इनके दरमियान का जो सेपरेशन है, इनके दरमियान का सेपरेशन वो हम उसको लिखते हैं सेपरेशन वेक्टर। क्या लिखते हैं? Separation vector. देखो ये है आर टू वन, क्या है? आर टू वन, याद कैसे रखिए, ये है टू पहला वाला एंड ये है फ्रॉम, मतलब हम जा रहे हैं टू की तरफ, कहां से आ रहे हैं? वन से आ रहे हैं। ये वाला क्या है? अगर ये वाली डायरेक्शन, ये वाली डायरेक्शन है आर वन टू, टू हम आ रहे हैं एक की तरफ, फ्रॉम टू से आ रहे हैं। क्या आपको बात समझ आ रही है? ग्रेट। सिंस ये, ये एक वेक्टर है, ये भी एक वेक्टर है। देखो हमें पता है हम एक वेक्टर को लिख सकते हैं उसके मैग्नीट्यूड में एंड उसकी डायरेक्शन में, एक unit vector, magnitude into unit vector, एक वेक्टर को लिख सकते हैं ऐसे। ओके, सो मैं इसको लिखूंगा आर वन टू का मैग्नीट्यूड एंड आर वन टू का unit vector. Is that clear? इसी तरीके से ये जो आर टू वन है यहाँ पे, इसको मैं लिखूँगा आर टू वन का मैग्नीट्यूड एंड आर टू वन की डायरेक्शन और unit vector. Is that clear? अगर ये क्लियर है तो समझो ये वाला हो गया। मैं फिर से समझाता हूं। ये चार्ज उस पे फोर्स अप्लाई कर रहा है इस डायरेक्शन में, कर रहा है ना, बिकॉज रिपल्सिव फोर्स है। So force on two due to one, force इस पे, बिकॉज ये फोर्स इस पे अप्लाई कर रहा है, उसकी डायरेक्शन क्या है, उसकी ये डायरेक्शन है। Force on one due to two, इस पे ये ऐसे फोर्स अप्लाई करेगा। ओके, ये जो वेक्टर है यहां से यहां की तरफ, यहां से यहां की तरफ, उसको मैंने लिखा आर टू वन, बिकॉज मैं लिख रहा हूं टू यहां पे टू है एंड वन है फ्रॉम, कहां से आया। ओके, मैं किसकी तरफ जा रहा हूं, टू, मैं टू की तरफ जा रहा हूं बिकॉज क्यू टू है, कहां से आ रहा हूं, वन से आ रहा हूं। और ये वाला वेक्टर, ये वाला वेक्टर आर वन टू है, टू है यहां पे, मैं वन की तरफ जा रहा हूं, कहां से आ रहा हूं, टू से आ रहा हूं। बिकॉज दोनों वेक्टर है, मैं इनको लिख सकता हूं magnitude times the unit vector. Magnitude है इसका R one two magnitude and R one two unit vector, इसका मैग्नीट्यूड है R two one magnitude and R two one unit vector. Is that clear? Great, now हो गया है। देखो force on one due to two, force इस पे उसकी तरफ से, बिकॉज वो इस पे फोर्स अप्लाई करेगा, ठीक है। उसके लिए मैं लिखूं K times magnitude of Q one Q two divided by R square, जो इनके दरमियान का सेपरेशन है। मैं किस वेक्टर की सेपरेशन लिखूं आप मुझे खुद बता देना। देखो इस ये जो force, force on one due to two, जो फोर्स इस पे अप्लाई हो रहा है उसकी डायरेक्शन क्या है, उसकी डायरेक्शन आर वन टू वेक्टर है या आर टू वन वेक्टर है, उसकी डायरेक्शन है आर वन टू। आप बात को समझ रहे हो ना, ये वाला वेक्टर ऐसे है, R R two vector, R two one vector ये है, ये इसकी तरफ, ओके, ये वाला वेक्टर आर वन टू वेक्टर ये है। देखो force on one due to two की डायरेक्शन आर वन टू वेक्टर की डायरेक्शन है। ओके, सो मैं यहां पे उसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड लिखूंगा, आर वन टू का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, और उसकी direction R one two cap. Is that clear? Force on one due to two, force इस पे उसकी तरफ से, देखो ऐसे है, कौन सा वेक्टर यूज होगा, आर वन टू वेक्टर होगा। मैं मुझे नीचे मैग्नीट्यूड यूज करना होता है तो मैं उसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड लिखूंगा, आर वन टू वेक्टर का मैग्नीट्यूड, उसी का स्क्वायर, उसकी डायरेक्शन क्या होगी, आर वन टू कैप। ओके, उसी तरीके से force on two due to one, force किस पे, इस वाले पे, फोर्स इसकी तरफ से, ये इसको धक्का देगा इस डायरेक्शन में, देगा कि नहीं देगा। Okay, so K times Q one Q two divide by किस मैग्नीट्यूड, किस वेक्टर का मैग्नीट्यूड, इस वाले वेक्टर का magnitude. So R R two one का मैग्नीट्यूड स्क्वायर, उसकी डायरेक्शन कौन सी होगी, R two one, R two one unit vector. Is that clear? ये इसको हम बोलते हैं फर्स्ट फॉर्म। क्या लिखते हैं, फर्स्ट फॉर्म। ये फॉर्म है in terms of unit vector. क्या है, यूनिट vector. मैं इसकी दूसरी फॉर्म भी लिखूंगा, उसके लिए मुझे यूज करना होगा वही वाला वेक्टर। आर वन टू जो वेक्टर है वो है magnitude of R one two into unit vector, okay, and R two one का जो वेक्टर है वो है magnitude of R two one into unit vector, okay. See, force on 1 due to 2, that would be k times q1 q2 divided by r12 का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, एंड आर वन टू जो यूनिट वेक्टर है उसके बदले में मैं यूज करूंगा r one two vector divided by r one two magnitude, r one two full vector divided by r one two का एक मैग्नीट्यूड। ये यहाँ पे दो और एक कितने हो गए, तीन हो गए। सो मैं यहाँ पे लिख सकता हूं यहाँ पे r one two cube. Is that clear? Okay, उसी तरीके से force on 2 due to 1, okay, k times q one q two divided by r one two, sorry r two one का स्क्वायर। ओके, अब यहाँ पे यूनिट वेक्टर है r two one, r two one unit vector के बाद लिखूंगा मैं r two one vector divide by magnitude, r two one full vector divide by r two one का एक मैग्नीट्यूड। ओके, सो ये दो एंड एक हो गया तीन, इसकी जगह मैं लिख सकता हूं यहां पे थ्री। क्या ये क्लियर है? इसको हम बोलते हैं सेकंड फॉर्म। क्या लिखते हैं? सेकंड फॉर्म। क्या बात आपको समझ आई? इसकी हम थर्ड फॉर्म भी लिख सकते हैं, ओके, बट मुझे नहीं लगता वो जरूरी है, तो ये मुझे लगता है इनफ है vector form में दो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि मैं आपको वो तीसरी भी दिखाऊं, ओके चलो दिखाता हूं। थर्ड फॉर्म लिखेंगे इसकी, ठीक है, थर्ड फॉर्म। थर्ड फॉर्म को समझने के लिए आपको थोड़ा ट्रायंगल लॉ का पता होना चाहिए, ठीक है। मैं इसको हटा देता हूं, इस चीज को आप मुझे ये काम नहीं आएगा थर्ड फॉर्म लिखने में। इसको आर टू वन, ओके, इसको भी हटा देता हूँ। ओके, टू एंड फ्रॉम अब आपको आइडिया आया होगा, इसको भी हटा देता हूँ। सी, थर्ड फॉर्म लिखने से पहले मैं आपको सेकंड फॉर्म लिख दे देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि थर्ड फॉर्म वहीं से आती है। सेकंड फॉर्म बोल रही थी F one two force on one due to two K times Q one Q two, ये यहाँ पे डिवाइडेड बाय आर, कौन सा वेक्टर, वही वाला vector R one two magnitude cube into R one two full vector, okay. And force on two due to one था K times magnitude of Q one Q two divided by R two one magnitude cube into R two one full vector, okay. देखो ट्रायंगल लॉ हमें क्या बोलता है, ट्रायंगल लॉ हमें बोलता है अगर दो वेक्टर्स होंगे।
in the same order, okay, अब ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, third side of the triangle would give the resultant but taken in opposite order, ठीक है, ये वाला रिजल्टेंट है, ठीक है। सो मैं लिख सकता हूँ resultant is equal to A plus B, और ऐसे लिख सकते हैं A plus B, those two vectors which are in the same order, A and B है सेम ऑर्डर में, देखो सेम ऑर्डर मतलब मुझे कुछ हा उंगली उठानी नहीं पड़ रही है, same order, but that the resultant would be given by the third vector, okay, but taken in opposite order. देखो ये ऑर्डर था एक्चुअली ऐसे, बट रिजल्टेंट वुड बी ऐसे। Okay, is that clear? I hope कि थोड़ा वेक्टर्स का आइडिया होगा। ओके, सी नाउ यहाँ पे अगर मैं इस चार्जेड पार्टिकल को पोजीशन वेक्टर दूँ आर वन, क्या लिखूं आर वन, और इसको लिखूं आर टू। ओके, देखो अब हमारा केस कैसे बन गया, आर वन वेक्टर और यहां से कौन सा वेक्टर है, ये वाला, ये वाला R two one, R two one vector, great. And देखो ये दो सेम ऑर्डर में है, ये vector R one vector and R two one vector, ये आर टू वन था, ओके, ये वाला वेक्टर सेम ऑर्डर में, their resultant would be given by R two taken in the opposite order. So मैं लिख सकता हूं R one vector plus R two one vector is equal to R two vector. Is that clear? Okay, मैं यहां से वैल्यू निकालूंगा आर टू वन का, R two one vector equals R two minus R one vector. Okay, उसी तरीके से यहां पे देखो अब R two vector, R two vector and R one two vector same order में है, R two vector and R one two vector same order में है। देखो आर टू वेक्टर एंड ये है R one two vector same order में है, and their resultant would be given the third side of the triangle taken in opposite order, ये है आर वन। ओके, सो मैं लिख सकता हूँ R two plus R one two equals R one vector. मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ आर वन टू का value, that would be R one minus R two. Is that clear? Okay, I think that's clear. See now मैं यहाँ पे इसमें वैल्यू रख देता हूँ, F one two would become K times magnitude of Q one Q two divided by R one two. R one two का वैल्यू क्या है, R one minus R two. So मैं यहाँ लिख सकता हूँ R one minus R two, okay, divided by magnitude of R one two vector. R one two के बदले क्या लिखेंगे, वही लिखेंगे R one minus R one two magnitude का होल क्यूब। ओके, उसी तरीके से F two one K times Q one Q two into क्या, क्या आएगा, R two one. R two one के बदले क्या लिखेंगे वहां पे, R two minus R one, R two minus R one, okay, divided by R two one, R two minus R one vector magnitude whole cube. This is called the third form.
मैंने आपको तीनों फॉर्म दिखाई। ओके, आपके 12th के लिए एक फॉर्म, आप एग्जाम में एक फॉर्म लिख सकते हो, दैट वुड बी इनफ। ओके, पहला, पहला वाला क्या था? पहला वाला, पहली वाली फॉर्म यूनिट वेक्टर में थी, दूसरी वाली फॉर्म फुल वेक्टर में थी। ओके, तीसरी वाली फॉर्म इन पोजीशन वेक्टर्स में है। Is that clear? Okay, so हमने vector form में क्या किया? vector form में हमने बोथ मैग्नीट्यूड फाइंड किया एंड डायरेक्शन फाइंड की, ठीक है। सो vector form में जो पहला वाला पार्ट था वो मैग्नीट्यूड देता था एंड यूनिट वेक्टर और वेक्टर वो क्या देता था? डायरेक्शन देता था। मैं इसकी एक इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम लूंगा जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Coulombs Law पे प्रॉब्लम है। आई होप कि वो आपको समझ आ जाए। देखो प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम कहता है कि अगर यहाँ पे प्लस क्यू का चार्ज है एंड यहाँ पे माइनस क्यू का चार्ज है, they are at some separation, doesn't matter. Okay, question में आंसर, uh, सोल्यूशन निकालने में हमें वो यूज नहीं होगा। पहले मुझे बताओ, चलो ठीक है रखते हैं एट सम सेपरेशन आर। पहले मुझे बताओ इन दो के दरमियान का फोर्स कितना होगा according to Coulombs law. K times Q magnitude, Q magnitude divided by R square. Is that clear? Okay, now question बता रहा है कि अगर ये वाला माइनस चार्ज अपना 25% और वन बाई फोर्थ हिस्सा, वन बाई फोर्थ पार्ट किसको दे रहा है? इसको दे रहा है, तो उनके दरमियान नाउ आफ्टर जब ये अपना वन बाई फोर्थ हिस्सा इसको दे रहा है, अब कितना फोर्स होगा इनके दरमियान अगर हम उनको सेम सेपरेशन पे रखेंगे। देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज जो लास्ट टाइम मैंने ये एग्जांपल दिखाई थी थोड़ी बहुत, मैंने उस टाइम बोला भी था कि ये हम, अ, नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में यूज करेंगे। देखो इसके पास नेगेटिव चार्ज है, मतलब इसके पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब इसके पास एबंडेंस ऑफ नेगेटिव चार्ज है। अगर ये अपना फोर्थ हिस्सा उसको दे रहा है, ये क्या देगा उसको? नेगेटिव चार्ज की पॉजिटिव चार्ज देगा, ये उसको ऑब्वियसली नेगेटिव चार्ज देगा, ठीक है। सो ये उसको देगा माइनस क्यू बाई फोर देगा। उसके पास खुद का कितना था? माइनस क्यू, उसके पास अब कितना रहेगा? माइनस क्यू को सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस क्यू बाई फोर। इस चीज पे पूरा ध्यान दो, मैंने सिखाया था उस टाइम एडिशन। माइनस क्यू इसके पास टोटल चार्ज था, पहले ये अपना वन बाई फोर्थ हिस्सा इसको दे रहा है, ठीक है, minus Q by four, because ये नेगेटिव चार्ज ही दे सकता है। अब वो नेगेटिव चार्ज उससे सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, बिकॉज इसके पास पहले माइनस क्यू था, वही सब्ट्रैक्ट किया। सो इसके पास कितना चार्ज रहेगा? Minus Q plus Q by four, वो आएगा minus four Q plus Q divided by four, this is minus three Q by four. Okay, अब वो माइनस क्यू बाई फोर इसको ऐड हो जाएगा, इसके, इसके पास पहले था प्लस क्यू, अब उसको ऐड हो जाएगा minus Q by four. Addition with the sign जरूर करना, ठीक है। Plus Q minus Q by four, okay, that, that would be plus four Q minus Q divided by four, that would be plus three Q by four. Is that clear? Now इनके पास ये चार्ज है, ओके, उन, उनका फोर्स सपोज इसको एफ वन लिखते हैं, ठीक है। नाउ उनके दरमियान का फोर्स क्या होगा, उनके दरमियान का फोर्स होगा नाउ उनके, अब इसके पास कितना चार्ज बचा, इस बॉडी के पास minus three Q by four, उसके पास plus three Q by four, उनके दरमियान का फोर्स के टाइम्स, अब चार्ज क्या है थ्री क्यू बाई फोर एक के पास है, दूसरे के पास है three Q by four, because हमें मैग्नीट्यूड लेना होता है, ठीक है, साइन नहीं लेनी होती है, और सेपरेशन आर स्क्वायर, ठीक है। देखो इसको एफ टू लिख देता हूं, एफ टू इक्वल्स, देखो three three jar nine, okay, four four jar sixteen, nine by sixteen, okay, K times Q Q divide by R square, F two equals nine divide by sixteen, ये वाला कितना है एफ वन है ना, ओके, यहाँ पे मैग्नीट्यूड लिख सकते हो, ठीक है, F one, okay. So force क्या nine by sixteen, force decrease हुआ जब उसने चार्ज दिया। देखो ये, ये क्वेश्चन आया है 2019 नीट में, ओके, ऐसे ही नहीं रखा, ऑप्शन रखा था उन्होंने ऐसे sixteen by nineteen A option, B रखा था nine by sixteen C option, same, okay, D none. Maximum student same लेके आएँगे बिकॉज उनको लगेगा ये उसको कुछ चार्ज देगा, मतलब, बट, uh, कांस्टेंट ही रहेगा ना, ऑब्वियसली चार्ज, uh, कंजर्वेशन का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, ये उसको थोड़ा चार्ज देगा बट चार्ज डिक्रीज थोड़ी हो जाएगा, ठीक है, वो सेम फोर्स देके आ जाएँगे, लेकिन ऐसा नहीं है, ओके। देखो जब ये उसको चार्ज देगा ना, प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस चेंज हो जाता है, इस चीज को समझता है। अगर, अगर यहाँ पे हंड्रेड है इसके पास, इसके पास हंड्रेड है, प्रोडक्ट कितना है हंड्रेड इंटू हंड्रेड, पूरा ध्यान देना, वन टू थ्री फोर जीरोस। अब अगर इसको अपना फोर्थ हिस्सा देगा, ओके, अपना फोर्थ हिस्सा देगा, सपोज इसके पास बचे सेवेंटी फाइव एंड इसके पास आए one by twenty five suppose, okay, अब प्रोडक्ट वन ट्वेंटी फाइव इंटू सेवेंटी फाइव, ये प्रोडक्ट नहीं होगा, ये, ये नहीं आएगा। आपको बात समझ आ रही है? सो, अगर ये उसको कुछ हिस्सा चार्ज का देगा, फोर्स चेंज होता है, ओके, ऐसा नहीं है कि फोर्स कांस्टेंट रहता है। इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ये वाला प्रोसीजर इंपॉर्टेंट था। ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। सो, मैं कोशिश करूंगा कि मैं एक दो क्वेश्चंस हर लेक्चर में लूँ नीट जेईई के। Okay, thank you so much, I think this would be enough.